16 अक्टूबर 2024 को Jammu Kashmir में नई सरकार बनने जा रही है। 10 साल के बाद Jammu Kashmir में नई सरकार बनने जा रही है। Omar Abdullah चीफ मिनिस्टर पद की शपथ लेंगे। आपको बता दें कि 16 अक्टूबर को जो है करीबन साढ़े ग्यारह बजे के करीब जो है वो चीफ मिनिस्टर की Omar Abdullah जो है वो शपथ लेंगे, चीफ मिनिस्टर पद की जो है वो शपथ ग्रहण करेंगे। जिस प्रकार से इंतजार किया जा रहा था कि कब Omar Abdullah जो है वो चीफ मिनिस्टर यानी सीएम की जो है वो शपथ ग्रहण करेंगे, तो इस, इस समय आपको बता दें कि एक पत्र जो है वो Omar Abdullah को रिसीव हुआ है राजभवन से, जहां पर इससे पहले आपको बता दें कि अटकलें लगाई जा रही थी और उससे पहले भी हमने आपको कहा था कि बुधवार को यानी कि 16 अक्टूबर को जो है वो Omar Abdullah चीफ मिनिस्टर की शपथ ग्रहण करेंगे। और अब जिस प्रकार से इंतजार खत्म हो चुका है, 10 साल के बाद Jammu Kashmir में नई सरकार बनने जा रही है और Omar Abdullah जो है वो चीफ मिनिस्टर पद की शपथ ग्रहण करेंगे करीबन साढ़े ग्यारह बजे। वेन्यू में आपको बताती चलूं कि एसकेआईसीसी श्रीनगर में जो है वहां पर शपथ ग्रहण करेंगे। और जो सोर्सेज हमें बता रही हैं कि 7 से 8 मंत्री भी जो है वो शपथ ग्रहण करेंगे, मंत्री पद की जो है वो शपथ ग्रहण करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Omar Abdullah को जो है वो पत्र राजभवन से रिसीव हुआ है। ये आप साफ तौर पर तस्वीर देख सकते हैं जहां पर Omar Abdullah को जो है वो पत्र रिसीव हुआ है और इसमें साफ तौर पर यह लिखा गया है कि आपको जो है, मैं आपको पढ़ के बता दूं, I am pleased to invite you to form and lead the government of Jammu Kashmir, यानी कि आप Jammu Kashmir में जो है आपको इनवाइट किया जाता है कि आप Jammu Kashmir में सरकार बना सकते हैं। और जिस प्रकार से पत्र में यह लिखा गया है कि 11 अक्टूबर 2024 को जो है वो पत्र रिसीव होता है, जिसमें जिन यानी कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट और साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी समर्थन पत्र जो था, जिन भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने है पार्टी ने समर्थन किया था, वो सब इसमें लिखा हुआ है कि किन कैंडिडेट ने समर्थन किया था, किन पार्टी ने जो है सीपीएम पार्टी ने जो है वो समर्थन किया था, आम आदमी पार्टी ने जो है वो समर्थन किया था। और ये समर्थन पत्र और साथ ही साथ कांग्रेस का जो सहमति पत्र है वो मिला था। और उसके बाद Omar Abdullah तुरंत करीबन 8 बजे जो है वो राजभवन पहुंचे थे, श्रीनगर राजभवन पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने एलजी मनोज सिन्हा को जो है ये पत्र थमाया था और सरकार बनाने का जो है वो दावा पेश किया था। और अब इंतजार किया जा रहा था कि कब वो तारीख, जिस प्रकार से 16 अक्टूबर तारीख जो है वो पहले भी बताई जा रही थी, अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन अब पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है क्योंकि पत्र जो है वो राजभवन से रिसीव हो चुका है, जहां पर सरकार बनाने के लिए जो है वो इनवाइट किया गया है। I am pleased to invite you to form and lead the government of Jammu Kashmir, ये साफ तौर पर लिखा गया है। और 16 अक्टूबर 2024 को करीबन साढ़े ग्यारह बजे जो है वो चीफ मिनिस्टर की Omar Abdullah जो है यानी कि चीफ मिनिस्टर पद की जो है Omar Abdullah शपथ ग्रहण करेंगे। और जो सोर्सेज हमें बता रहे हैं कि 7 से 8 मंत्री भी जो है वो अपने पद की जो है वो शपथ ग्रहण करेंगे। ये आप तस्वीर देख सकते हैं जहां पर लेटर की बात करें, यानी कि पत्र की बात करें, तो Omar Abdullah को यह पत्र रिसीव हुआ है, Omar Abdullah को यह पत्र मिला है, जहां पर उन्हें अपने, उन्होंने अपने जो है वो एक्स अकाउंट पर भी जो है वो ट्वीट किया है और ये साफ तौर पर आप देख सकते हैं। अब 10 साल के बाद Jammu Kashmir में नई सरकार बनने जा रही है, गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। Omar Abdullah इससे पहले भी चीफ मिनिस्टर जो है वो रह चुके हैं और लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था, आम जनता इंतजार कर रही थी कि कब जो है वो सरकार बनेगी और 10 साल के बाद आपने जो वोट डाला है और अब जिस प्रकार से आम जनता चाहती थी कि सरकार बने और 10 साल के बाद जो है वो सरकार बनने जा रही है। मैं आपको बता दूं कि इसमें यह लिखा गया है, इस पत्र में लिखा गया है कि यानी कि एलजी मनोज सिन्हा को जो है जो पत्र मिला है, श्री तारिक अहमद कर्रा प्रेसिडेंट Jammu Kashmir प्रदेश कांग्रेस कमेटी, जो उन्होंने सहमति पत्र दिया है वो उन्हें मिला है। Shri G N Malik secretary CPM, यानी कि उन्होंने जो सपोर्ट किया है, समर्थन दिया है, वो उन्हें पत्र मिला। श्री पंकज कुमार गुप्ता नेशनल सेक्रेटरी आम आदमी पार्टी के इंडिपेंडेंट एमएलए जिनका नाम श्री प्यारे लाल शर्मा है, सतीश शर्मा है, चौधरी मोहम्मद अकरम है, डॉक्टर रामेश्वर सिंह और साथ ही साथ मुजफ्फर इकबाल खान। यानी कि ये सपोर्टिंग लेटर जो है, ये सपोर्टिंग पत्र जो है वो एलजी मनोज सिन्हा को मिला है, जहां पर Omar Abdullah ने, यानी कि ये पत्र मिलने के बाद, सपोर्ट मिलने के बाद, समर्थन पत्र मिलने के बाद, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, साथ ही साथ सीपीएम पार्टी, आम आदमी पार्टी और साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी का समर्थन सहमति पत्र मिलने के बाद Omar Abdullah जो है वो राजभवन पहुंचे थे, तुरंत राजभवन पहुंचे थे, जहां पे उन्होंने एलजी मनोज सिन्हा को जो है वो दावा किया था, यानी कि सरकार बनाने का जो है वो दावा पेश किया गया था। और अब इंतजार खत्म हो चुका है क्योंकि 16 अक्टूबर तारीख तय हो चुकी है, समय भी तय हो चुका है और एसकेआईसीसी श्रीनगर में जो है वो 16 अक्टूबर 2024 को Jammu Kashmir की नई सरकार बनने जा रही है। चीफ मिनिस्टर जो कि Jammu Kashmir का Omar Abdullah होंगे, Omar Abdullah जो है वो चीफ मिनिस्टर पद की शपथ ग्रहण करेंगे करीबन 11:30 बजे, जहां पर Omar Abdullah जो है उन्होंने ये ट्वीट, ये पत्र जो है वो अपने एक्स अकाउंट पर जो है वो भी ट्वीट किया है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन पर राय भी जरूर रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।